नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. इस वीडियो में हम लोग पृथ्वी के वायुमंडल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि वायुमंडल की कितनी परतें हैं, वायुमंडल की क्या अहमियत है पृथ्वी के लिए और इन विभिन्न परतों का किस प्रकार प्रयोग किया जाता है, तो जानेंगे इस वीडियो में। सो लेट्स स्टार्ट. पृथ्वी को घेरती हुई जितनी स्थान में वायु रहती है उसे वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल के अतिरिक्त पृथ्वी का स्थलमंडल ठोस पदार्थ से बना और जलमंडल जल से बना है। वायुमंडल कितनी दूर तक फैला हुआ है इसकी ठीक-ठीक जानकारी नहीं है, पर यह निश्चित है कि पृथ्वी के चारों तरफ यह कई सौ मीलों तक फैला हुआ है। वायुमंडल के निचले भाग को क्षोभ मंडल कहते हैं, उसके ऊपर वाले भाग को समताप मंडल और उसके ऊपर मध्य मंडल और मध्य मंडल से ऊपरी भाग को आयन मंडल कहते हैं। क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच के भाग को शांत मंडल और समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच के भाग को स्ट्रेटोपॉज कहते हैं। प्राणियों और पादपों के लिए वायु अति आवश्यक है। पृथ्वी तल पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ता है। कई प्रकार की भौतिक और रासायनिक क्रियाएं वायुमंडल की वायु के कारण यहाँ संपन्न होती हैं। वायुमंडल के अनेक दृश्य जैसे इंद्रधनुष, बिजली का चमकना, उत्तर ध्रुवीय ज्योति, दक्षिण ध्रुवीय ज्योति, प्रभामंडल, मरीचिका इत्यादि प्रकाश और विद्युत के कारण ही उत्पन्न होते हैं। हर जगह वायुमंडल का घनत्व एक सा नहीं रहता। समुद्र तल पर वायुमंडल का दबाव 760 मिलीमीटर पारे के स्तंभ के दाब के बराबर होता है। ऊपर उठने से दबाव में कमी आती है। ताप या स्थान के परिवर्तन से भी दबाव में अंतर आ सकता है। सूर्य की विकिरण ऊर्जा से पृथ्वी गर्म होती है। पृथ्वी से दीर्घ तरंग ऊर्जा का विकिरण वायुमंडल में अवशोषित होता है। इससे वायुमंडल का ताप अड़सठ डिग्री सेल्सियस से पचपन डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है। 100 किलोमीटर के ऊपर पराबैंगनी प्रकाश से ऑक्सीजन अणु आयन में बदल जाते हैं और परमाणु इलेक्ट्रॉनों में बदल जाते हैं। इसी से इस मंडल को आयन मंडल कहा जाता है। रात में ये आयन या इलेक्ट्रॉन फिर मिलकर अणु या परमाणु में बदल जाते हैं, जिससे रात के प्रकाश में हरी और लाल रेखाएं दिखाई पड़ती हैं।
वायुमंडल विभिन्न गैसों का मिश्रण है जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए है। निचले स्तरों में वायुमंडल का संगठन समान रहता है। ऊंचाई में गैसों की अपेक्षित मात्रा में परिवर्तन पाया जाता है। शुद्ध और शुष्क वायु में नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत, ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत, आर्गन ज़ीरो पॉइंट नाइन थ्री प्रतिशत, कार्बन डाइऑक्साइड ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री प्रतिशत तथा हाइड्रोजन, हीलियम, ओजोन और अन्य गैस अल्प मात्रा में उपस्थित रहती है। नम वायुमंडल में जल वाष्प की मात्रा पाँच प्रतिशत तक होती है। वायुमंडल में जो जलवाष्प पाया जाता है ये सागरों, जलाशयों, वनस्पतियों तथा मृदाओं से पाया जाता है। जल वाष्प की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर घटती जाती है। जल वाष्प के कारण ही बादल, कोहरा, पाला या वर्षा जैसी क्रियाएँ होती हैं। वायुमंडल में ओजोन परत की पृथ्वी और उस पर रहने वाले जीवों के लिए बड़ी ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ये परत सूर्य से आने वाली उच्च आवृत्ति की पराबैंगनी किरणें किरणों को अवशोषित कर लेती है, जो पृथ्वी पर जीवन के लिए हानिकारक होती हैं। ओजोन की परत की खोज 1913 में फ्रांस के भौतिकविद फैब्री चार्ल्स ने और हेनरी बुसॉन ने की थी। वायुमंडल गर्मी को रोक कर रखने में एक विशाल कांच के घर की तरह काम करता है, जो शॉर्ट वेव्स और विकिरण को पृथ्वी के धरातल पर आने देता है, लेकिन पृथ्वी से विकसित होने वाली तरंगों को बाहर जाने से रोकता है। इस प्रकार वायुमंडल पृथ्वी पर सम तापमान बनाए रखता है। वायुमंडल में जलवाष्प एवं गैसों के अतिरिक्त सूक्ष्म ठोस कण भी उपस्थित होते हैं। वायुमंडलीय आर्द्रता वायु में उपस्थित जलवाष्प के ऊपर निर्भर करती है। ये जलवाष्प वायुमंडल के निचले स्तरों में रहता है। इसकी मात्रा सभी स्थानों पर हमेशा एक सी नहीं रहती, समय के अनुसार उसमें अंतर होता रहता है। यह जलवाष्प वायुमंडलीय आर्द्रता दो प्रकार के स्केल्स से मापा जाता है। एक है रासायनिक आर्द्रता मापी, जिसे केमिकल हाइग्रोमीटर कहते हैं, और दूसरा है फिजिकल हाइग्रोमीटर। अब हम लोग वायुमंडल की परतों के बारे में यहाँ जानकारी लेंगे। वायुमंडल का घनत्व ऊंचाई के साथ साथ घटता जाता है। वायुमंडल को पांच विभिन्न प्रकार के परतों में विभाजित किया गया है, जिसमें क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, तापमंडल और बाह्यमंडल कहा जाता है। अब बात करते हैं troposphere, क्षोभ मंडल के बारे में। क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत है। यह मंडल जैव मंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है।
क्योंकि मौसम संबंधी सारी घटनाएँ इसी में घटित होती हैं। प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर वायु का तापमान एक डिग्री सेल्सियस तक कम हो जाता है। इसकी ऊंचाई ध्रुवों पर 8 से 10 किलोमीटर तथा विषुवत रेखा पर 18 से 20 किलोमीटर तक होती है। क्षोभ मंडल को संवहन मंडल और अधोमंडल भी कहा जाता है। दूसरा है stratosphere, जिसे समताप मंडल भी कहते हैं। ओजोन मंडल समताप मंडल 20 से 50 किलोमीटर तक विस्तृत है। इस मंडल में तापमान स्थिर रहता है तथा इसके बाद ऊंचाई के साथ बढ़ता जाता है। समताप मंडल बादल तथा मौसम संबंधी घटनाओं से मुक्त रहता है। इस मंडल के निचले भाग में जेट वायुयान के उड़ान भरने के लिए आदर्श दशाएं मानी जाती हैं। इसकी ऊपरी सीमा को स्ट्रेटोपॉज कहा जाता है। इस मंडल के निचले भाग में ओजोन गैस पाई जाती है। अगला है mesosphere, जिसे मध्य मंडल कहा जाता है। यह वायुमंडल की तीसरी परत है जो समताप सीमा के ऊपर स्थित है। इसकी ऊंचाई लगभग 80 किलोमीटर तक है। अंतरिक्ष से आने वाली उल्का पिंड इसी परत में जलते हैं। इसके बाद है थर्मोस्फेयर, तापमंडल। इस मंडल में ऊंचाई के साथ ताप तेजी से बढ़ता है। तापमंडल को पुनः दो उपमंडलों में, जिसे आयन मंडल और आयन सीमा मंडल में विभाजित किया गया है। आयन मंडल तापमंडल का निचला भाग है, जिसमें विद्युत आवेशित कण होते हैं, जिन्हें आयन कहते हैं। ये कण रेडियो तरंगों को भूपृष्ठ पर परावर्तित करते हैं और बेहतर संचार को संभव बनाते हैं। इसके बाद अंतरिक्ष का विस्तार है। थर्मोस्फेयर की ऊंचाई 80 से 500 किलोमीटर तक विस्तृत है। अंतिम में है exosphere, जिसे बाह्य मंडल कहा जाता है। धरातल से 500 से 1000 किलोमीटर के मध्य बहिर्मंडल पाया जाता है या बाह्य मंडल पाया जाता है। कुछ विद्वान इसको 1600 किलोमीटर तक मानते हैं। इस परत का विशेष अध्ययन लेमेन स्पिट्जर ने किया था। इसमें हीलियम और हाइड्रोजन गैस की अधिकता पाई जाती है। तो ये थी पूरी जानकारी वायुमंडल के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.